तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए एलईडी बल्ब। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप कोई भी सस्ता वाला एलईडी बल्ब यूज़ कर सकते हैं। ये तो बहुत ही सस्ते आते हैं, तीस बीस रुपये के पूरे ये एलईडी बल्ब भी मिल जाते हैं, क्योंकि इसमें लगी होती है सिर्फ एक डीओबी। आप यहाँ पर खोलेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि इसका मैंने जो है डीओबी एक लगा हुआ था और वो जो डीओबी है इससे कनेक्टेड था, तो उसे मैंने पहले ही निकाल दिया है। आप जो एलईडी बल्ब लेंगे हो सकता है कि अंदर सर्किट लगा उसको भी निकाल लीजिए। यहाँ पर दो टर्मिनल आपको मिलेंगे और यहीं पर दो टर्मिनल से आपको दो वायर ऐसे निकाल लेना है, ठीक है, जैसे मैंने निकाल रखा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें लगाने के लिए मैं एक अलग से डीओबी खरीद कर लाया हूँ, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो डीओबी है ये multi colour seven colour DOB है, सेवन या फिर थ्री कलर डीओबी है ये, लेकिन ये बहुत ही अच्छा काम करता है। ये जो है ब्लू, रेड और फिर वाइट और येलो जो है जलता है, ये बहुत ही अच्छा काम करता है। तो इसी डीओबी का हम यूज करेंगे इसमें लगाने के लिए। तो चलिए इसको हम लगाते हैं। तो इसको लगाने से पहले ये जो डीओबी है वो जलते समय गर्म होती है, तो जो गर्म ना हो उसके लिए एक उपाय है। तो यहाँ पर एक हीट सिंक चाहिए। ये जो है पुराने एलईडी में से आप इसे निकाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक छेद कर रखा है और दो छेद इधर उधर है ही, तो इसको क्या कर देंगे, सिंपली इसमें लगाएंगे और यहाँ पर एक जो छेद है उससे हम इसके जो दोनों वायर हैं इसको लगाएंगे और सोल्ड करेंगे होगा, और इसको जो है यहाँ से हम इसे कस देंगे। तो यहाँ पर स्क्रू लगाएंगे और इसको हम कस देंगे। चलिए यहाँ पर हम दोनों स्क्रू से इसको कस लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो हीट सिंक है उस पर जो है ये डीओबी है वो कसा जा चुका है। आपको ये डीओबी जो है मार्केट से खरीद कर लाना होगा और ये जो हीट सिंक है आप किसी भी पुराने एलईडी से निकाल सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर जो हमने स्क्रू से दोनों को कस दिए हैं, बस ये जो डीओबी है पूरा का पूरा इस हीट सिंक से संपर्क में रहना चाहिए ताकि ये जो गर्म हो तब इसका जो हीट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और ये डीओबी जो है ख़राब ना हो। तो चलिए अब हम ये हमारा जो एलईडी का ऊपर वाला हिस्सा है, मतलब कि ये जो जिसमें कि ये टर्मिनल लगे हुए हैं उससे दो वायर निकले हुए हैं, उसको हम सिंपली ऐसे दोनों वायर को पकड़ते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक छेद होगा उसमें ही हमें डालना है। और चलिए इसको अब सोल्ड करते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं कि एल और एन लिखा होता है, बस आपको यहीं पर जो है सोल्ड कर देना है। तो चलिए इन दोनों वायर को इस पर सोल्ड कर देते हैं। तो ये जो डीओबी है वो कहाँ से मिला, कैसे मिला और आप इसे कहाँ से ख़रीद सकते हैं, अगर इसके बारे में आप डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैंने बना रखा है। जिस दिन मैंने इसे ख़रीद कर लाया था इस डीओबी को, उस दिन मैंने एक इसके इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया था, आप उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने ये दोनों वायर को इन दोनों टर्मिनल पे जो इस डीओबी पे मतलब कि एलईडी प्लेट पे बने हुए हैं उस पर सोल्ड कर रहा हूँ और ये ईजिली सोल्ड हो जाता है। और अतिरिक्त आपको कोई भी इसमें ड्राइवर वगैरह नहीं लगाने होते हैं, तो ये बहुत ही आसान होता है।
तो देख सकते हैं आप कि ये जो दोनों वायर हैं यहाँ पर सोल्ड हो चुके हैं। अब जो ये एलईडी प्लेट है, ये जो हमारा हीट सिंक है, उसको इस पर कसे होना थोड़ा ज़रूरी है ताकि ये जो है हिले ना। तो चलिए इसको हम चिपका देते हैं अभी। तो चलिए यहाँ पर मैं फेविक्विक से जो है इस हीट सिंक को चिपका देता हूँ, जो कि काफ़ी अच्छे से चिपक जाएगा। अगर मैं यहाँ पर ग्लू लगाता हूँ, जैसे ग्लू गन होते हैं उसमें जो ग्लू लगा हुआ होता है, तो ये जब हीट सिंक गर्म होगा तो हो सकता है कि छोड़ दे। बाकी फेविक्विक से ऐसी अपेक्षा नहीं है कि ये जो है छोड़ेगा। तो यहाँ पर जो है ये चिपक चुका है, बस इतना ही बहुत होता है। तो ये जो है चिपक गया। तो ये जो है अब बनकर तैयार हो गया है। चलिए इसको आगे बढ़ते हैं। तो इसको हो गया। अब ऊपर का जो डीओबी होता है, ये जो डीओबी है हमारे पास, इस पर जो है थोड़ा सा वर्क करेंगे। तो चलिए इसको हम थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं और इस पर वर्क करना शुरू करते हैं। तो यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो डीओबी है उसमें हमें छेद करना है। तो इसमें मैं सोल्डरिंग आयरन से कुछ छेद बना रहा हूँ। आपको चारों तरफ, इस डीओबी के चारों तरफ, ये सॉरी ये जो डीओबी नहीं है इसको डिफ्यूज़र बोलते हैं। ये जो डिफ्यूज़र है इसके चारों तरफ जो है हमें छेद बना लेना है। आप चाहो तो रैंडमली भी छेद बना सकते हो या फिर एक जो है पैटर्न में भी छेद बना सकते हो। जैसा कि मैं यहाँ पर बना रहा हूँ सोल्डरिंग आयरन से, आपको भी ऐसे ही छेद बना लेने हैं। और ऊपर नहीं, इसके अगर चारों तरफ आप इफेक्ट चाहते हैं तो आप चारों तरफ भी जो छेद है उसको बना सकते हैं। तो चलिए मैं इसको, इस छेद को बना लेता हूँ, बाकी फिर आगे बढ़ते हैं। तो यह देखिए इस डिफ्यूज़र पे कुछ आपको इस तरह से छेद बना लेना है। आप इसे सोल्डरिंग आयरन से भी छेद कर सकते हो या फिर आपके पास अगर ड्रिल है, छोटी ड्रिल है तो आप उससे भी छेद कर सकते हो। बहुत ही आसानी से इस पर जो है छेद हो जाएगा। और इधर भी मैंने छेद कर दिया है ताकि इसके चारों तरफ जो है अच्छे जो पैटर्न है वो बने। अब चलिए इसको हम सिंपली इसमें लगा देते हैं और ये जो जैसे पहले लगा था सिंपली आपको इसे बंद कर देना है। ठीक है, ये ऐसे बंद हो जाएगा। अब देखिए, अब चलिए इसकी हम लोग टेस्टिंग देखते हैं। ये सिंपल सा मैकेनिज्म है, ये तैयार हो गया सिंपल सा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट। बस यहाँ से आपको जो पावर है वो डीओबी में जाना है और जिसको हम होल्डर के जरिए देंगे। चलिए इसमें हम होल्डर लगाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है होल्डर है और इसे मैं लगाकर आपको दिखाता हूँ कि ये कितना ज़्यादा बेहतरीन जो है लग रहा है। तो चलिए होल्डर में हम इसको कस देते हैं। ठीक है, आप कहीं भी इसे लगा सकते हो, घर में लगा सकते हो, बाहर लगा सकते हो, बालकनी में। चलिए इसकी मैं आपको टेस्टिंग दिखाता हूँ। चलिए अब मैं स्विच को जो है ऑन करता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा आगे कर देता हूँ और स्विच को ऑन करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ये लाइट है वो जल गई, अभी जो है रेड जल रही है। अब मैं स्विच को और ऑन ऑफ करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है रेड जल रही है। और मैं थोड़ा सा उठाता हूँ तो आप नीचे देखिए, नीचे आप देख सकते हैं कि इसका जो लाइट है और इसका जो पैटर्न है अभी तो ग्रीन रंग का है। और यहाँ पर देखिए ये जो ब्लू है काफ़ी ऊपर से आप रखेंगे तो ये बहुत अच्छा लगेगा। अभी मैं इसको दीवार पर भी जलाकर जो है दिखाऊंगा आपको। यहाँ पर देख सकते हैं आप ये रेड और यहाँ पर वाइट, और ये जो है थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक हो जाएगा जबकि सारे रंग जो है एक एक करके जलेंगे। तो चलिए मैं आपको थोड़ा और अंधेरा करता हूँ और थोड़ा और जो है दीवार में इसको दिखाता हूँ।
तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि अभी जो है सारे कलर आपको दिखाई दे रहे होंगे, रेड, ग्रीन, ब्लू, वाइट, जो है सारे कलर जो है आपको अच्छे से दिखाई दे रहे होंगे। और ये जो है बहुत ही खूबसूरत लगेगा। वैसे मैं आपको कैमरे पे अभी नहीं दिखा पा रहा हूँ कि ये कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। आप ऐसे बनाएंगे और देखेंगे ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। वैसे ये ऑटोमेटिक भी हो जाता है, ऑन ऑफ भी होने लगता है अपने से खुद से, तो वो भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि ये जो है ऑटोमेटिक मोड में चला गया है। अब मैं स्विच को ऑन ऑफ नहीं कर रहा हूँ, फिर भी ये जो है कलर जो है अपना चेंज कर रहा है अपने से, और ये जो है बहुत ही खूबसूरत लगेगा आप जब बनाएंगे। तो I hope कि आपको ये हमारा आइडिया पसंद आया होगा। अगर आपको ये हमारा आइडिया पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक ऐसे ही नए और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। बाय।